नमस्कार, अगर आप नए मित्र हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। आपको हर रोज़ मेरी कहानी मिलेगी और ये कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज की कहानी सुन लेते हैं। अरे माँ, आप तो जानती ही हैं, कुछ दिनों में हमारा बच्चा इस दुनिया में आने वाला है और इसी समय हमारी फुल टाइम मेड भी अपने गांव चली गई है। बोल कर गई है कि दो महीने बाद आऊँगी। अब इतनी जल्दी तो कोई नई नौकरानी भी नहीं मिलेगी और आप भी भाई के पास अमेरिका जाकर बैठ गई हैं। माया ने परेशान होते हुए अपनी माँ से कहा तो माँ बोली, अरे तो हमसे परेशान होने वाली कौन सी बात है इसमें? कोई नहीं, नौकरानी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है तुझे। मेरी सासू माँ है ना, वो किस दिन काम आएगी, भली चंगी तो है अभी समधन जी और फिर तू तो उन्हें दादी बनाने जा रही है। इतना तो कर ही सकती है ना वो तुम्हारे लिए। जब तक ज़रूरत हो तब तक काम करवाना, फिर उन्हें चलता कर देना अपने घर। अपनी माँ की इन बातों को सुनकर माया की आंखों में चमक आ गई। माँ, ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया दिया है आपने। शाम को जब उनका पति घर आया तो माया मायूसी का मुखौटा लगाए उसे चाय देने लगी। अरे माया, क्या हुआ, उदास क्यों हो? मैं सोच रही थी कि आपके माँ बाबूजी को कुछ समय के लिए यहाँ बुला लेते हैं। लेकिन वो लेकिन क्या लेकिन क्या लेकिन पिछली बार जो हुआ था उनकी वजह से कहीं सासू माँ नाराज़ तो नहीं? अरे नहीं, मैं अपने माँ बाबूजी को अच्छे से जानता हूँ, हमारे बुलाते ही दौड़े चले आएंगे दोनों। अजी सुनते हो, आज रवि का फ़ोन आया था। सविता जी ने चहकते हुए कहा तो आनंद जी की तो जैसे खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। अच्छा, इतने दिनों बाद चलो याद तो किया उसने। क्या कहता था? ठीक तो है वहाँ सब। दरअसल बहू की डिलीवरी का समय नज़दीक आ रहा है तो अपने घर बुला रहा था हम दोनों को। बेटे से बात करके तो सविता जी की खुशियाँ सातवें आसमान पर थी, लेकिन अचानक ही सविता जी पिछली बातों को याद करके उदास हो गई। दरअसल एक वर्ष पहले सविता जी और आनंद जी अपने बेटे बहू के पास कुछ दिनों के लिए गए थे। उनकी बहू माया जान चुकी थी कि उनकी सास बिल्कुल सीधी साधी है, तो उसने इन बात का फ़ायदा उठाकर उठाना शुरू कर दिया। सारा दिन बिजी रखने का बहाना बनाती रही और सारा काम अपनी सासू माँ पर छोड़ देती थी। यह देखकर आनंद जी को अच्छा नहीं लगा तो बहू से बोले, बहू तुम्हारे सासू माँ की उम्र हो गई है, थक जाती है वो काम करते करते, थोड़ा सा काम तुम भी कर लिया करो। इतना कहने भर की देर थी कि बहू ने तो हंगामा खड़ा कर दिया और खूब खरी खोटी सुनाई।
सविता जी और आनंद जी चुपचाप खड़े अपमान सहन करते रहे और रवि अपनी पत्नी के सामने कुछ बोल ही नहीं सका। सविता जी और आनंद जी अपने सम्मान की रक्षा करते हुए अपने घर वापस आ गए थे। सविता जी पिछली यादों में गुम थी। इतने में आनंद जी बोले, अरे सविता, किन बातों में खो गई हो तुम? अभी तक सोच ही रही थी कि जल्दी से सामान पैक करो। आनंद जी ने अपनी पत्नी सविता से कहा, तुम जानती हो रवि की शादी को पाँच साल हो गए हैं और कितने सालों बाद अब जाकर हमारे बेटे के घर खुशियाँ आ गई। ठीक है जी, मैं ज़रा नीता को बोल कर आती हूँ कि हम कुछ समय के लिए अपने बेटे के घर जा रहे हैं। दरअसल आनंद जी और सविता जी ने अपने घर का एक हिस्सा किराए पर दिया था, जहां नीता और विशाल अपने प्यारे से बेटे गोलू के साथ रहते थे। वे दोनों घर पर ही टिफिन सर्विस का काम करते थे। पास में ही गर्ल हॉस्टल था तो उनका धंधा भी अच्छा चल रहा था। कुछ ही वर्षों में सविता जी और नीता का एक दूसरे के खास लगाव हो गया था। नीता ने बेटे गोलू को तो उनकी सगी दादी से भी ज़्यादा प्यार करती थी। कविता जी, अरे नीता, ओह नीता, कविता जी ने कहा, आवाज़ लगाई, अरे नीता, ओ नीता, सुनती हो? जी आंटी जी। नीता रसोई घर से बाहर आई, अरे नीता, एक खुशखबरी है, मैं जल्दी से दादी बनने वाली हूँ। अरे वाह आंटी जी, ये तो बड़ी खुशी की बात है। सविता जी की खुशी में शामिल होते हुए नीता बोली, हाँ नीता, हमारे बेटे ने पूरे छः महीने की तैयारी करके आने को बोला है। अभी तो सारी पैकिंग पड़ी है, तुम अपने टिफ़िन का काम निपटा कर मेरी मदद करने आ जाना। सविता जी बोली तो उनमें विशाल की आवाज़ आई, नीता, टिफ़िन का काम मैं संभाल लूँगा, तुम जाओ आंटी जी की मदद कर दो। नीता ने सविता जी की पैकिंग करने में मदद कर दी और सविता जी के साथ मिलकर उनकी बहू के लिए गोंद के लड्डू गोंद के लड्डू भी बनवा दिए। जाने से पहले रास्ते के लिए एक टिफ़िन भी तैयार करके दे दिया। दोपहर की ट्रेन से दोनों अपने बेटे के घर जाने के लिए रवाना हो गए। उधर रवि उन्हें स्टेशन से कार में बैठाकर घर ले गया। जैसे ही घर पहुँचे तो बस बहू से मिलकर सविता जी और आनंद जी के सारे मनमुटाव भूल कर उसे ढेरों आशीर्वाद दिए। सविता जी ने घर पहुँचते ही घर के सारे कामों की ज़िम्मेदारी ले ली। सारा घर को कामयाब काम वाली बाई के अनुपस्थिति में बिखरा हुआ था। सविता जी ने आते ही बड़ी कुशलता के साथ सब कुछ व्यवस्थित कर दिया। रोजाना अपनी बहू को सुपाच्य और पौष्टिक खाना बनाकर खिलाया। बहू की बातों में तो जैसे मिश्री सी घुल गई थी। सारा दिन माँ जी माँ जी माँ जी करते थकती नहीं थी।
सारा काम करवा लेती थी। नियत समय पर माया ने बच्ची को जन्म दिया। दादा दादी के तो जैसे पाँव ही जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। अजी ये तो बिल्कुल मुझ पर गई है, सविता जी पोती को देखते हुए बोली। जी नहीं, मेरी पोती के नैन नक्श तो बिल्कुल मेरे जैसे हैं। अरे इसने तो मुझे गीला कर दिया, आनंद जी बच्ची को सविता जी को देते हुए बोले। सभी लोग ठहाके लगाकर हंस दिए। बच्ची होने के बाद सविता जी ने बहू की खूब सेवा की। बच्ची का ख्याल रखना, रसोई घर का काम और बहू के लिए अलग से खाना पकाना। सविता जी की उम्र हो चुकी थी, लेकिन फिर भी बहू को कोई तकलीफ ना हो ये सोचकर भी सारा दिन अपनी बहू और बच्ची की सेवा में हाजिर रहती थी। उनके घुटनों में भी दर्द रहता था, इसके बावजूद सविता जी सारा काम बड़ी कुशलता के साथ कर रही थी। आनंद जी घर के कामों में उनका हाथ बटा देते थे। देखते ही देखते दो महीने बीत गए। बच्चे के लाड दुलार में सविता जी और आनंद जी का समय कैसे बीतता पता ही नहीं चलता। धीरे धीरे बच्ची को भी अपने दादा दादी के साथ हाथों की पहचान हो गई। ये बात बहू माया को खटकने लगी। कुछ दिनों के बाद माया की काम वाली बाई भी अपने गांव से वापस लौट आई। सविता जी के मना करने पर भी उसने ये दलील देते हुए उसे काम पर बुला लिया कि माँ जी दिन भर काम करके और बच्ची को संभाल कर थक जाती हैं। एक दिन जब सविता जी बच्ची को चम्मच से दूध पिला रही थी तो बच्ची ने थोड़ी खांसी करते हुए उल्टी कर दी। बस फिर क्या था, माया को तो जैसे बहाना मिल गया अपनी सासू माँ पर कटाक्ष करने का। माया और रवि ने बच्चे की सारी जिम्मेदारी आया को दे दी, लेकिन सविता जी का मोह तो बच्ची में ही अटका हुआ था, इसलिए ममता बस कभी कभी बच्ची को उठा लेती थी। एक दिन जब दोनों बेटा बहू बाहर गए थे तो बच्ची को आया को दे दे कर गए। बच्ची लगातार रोए जा रही थी। आया उसे चुप कराने की कोशिश करती, लेकिन बच्ची का रोना बंद नहीं हो रहा था। सविता जी उसे बच्चे का रोना देखा नहीं जा रहा था और आया की हाथ से बच्ची को ले लिया और उसकी नाभि पर हींग लगाने लगी। बच्चे चुप हो गई और दादी का स्पर्श पाकर मुस्कुरा दी। कुछ देर में जब बेटा बहू वापस आए तो आया ने उनके कान भर दिए, मैडम जब मेरी ज़रूरत ही नहीं थी तो मुझे काम पर रखा ही क्यों? आपके सास ससुर तो बच्चे को छूने भी नहीं देते, मुझे झट से छीन लिया, अब मैं आपके घर काम नहीं करूँगी। दोनों पति पत्नी सविता जी पर ही बरस पड़े और आया को मनाने लगे। सविता जी और आनंद जी अपमान का घूंट पीकर रह गए।
करते भी क्या, बच्चे के मोह में बेटा बहू का घर भी तो छोड़कर नहीं जा सकते। सविता जी कमरे में जाकर आंसू बहाने लगी। बहू को पराये घर से आई थी, लेकिन बेटा तो अपना ही था। अब तो शर्म आती है मुझे उसे अपना बेटा कहते हुए। अब तो ये हाल हो गया था कि सारा दिन बैठकर बच्ची को आया संभालने लगी और बहू अपनी माँ के साथ फोन पर बतियाती रहती और सविता जी पर रसोई घर के सारे काम भी कर जिम्मेदारी पड़ गई थी। यहाँ तक कि आया का खाना भी सविता जी को ही बनाना पड़ता था और आनंद जी अपनी पत्नी का हाल देखकर मन ही मन कुढ़ते रहते थे। एक दिन बहू माया से सासू माँ से कहा, मम्मी जी मेरी कुछ सहेलियाँ घर पर आ रही हैं तो उनके लिए कुछ स्नैक्स वगैरह का इंतज़ाम कर देना और चाय कॉफ़ी भी बना देना। शाम को जब बहू की सहेलियाँ घर आई तो पूरे आनंद आदर सम्मान के साथ सविता जी ने उन्हें बिठाया, अपने हाथों से बने लजीज स्नैक्स बनाकर खिलाई, उनकी खूब आवभगत की और रसोई घर में जाकर बर्तन साफ करने लगी। लेकिन अचानक उन्होंने जो सुना उन्हें अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। बहू की सहेलियां उसे कह रही थी, माया तुझे काम वाली बाई तो बहुत अच्छी मिली, इतना लजीज खाना बनाती है, कितनी पगार देती है तू, हमारे लिए भी ऐसी काम वाली ढूंढ दो ना। ऐसा सुनकर माया हंस पड़ी, लेकिन उससे इतना भी न कहा गया कि ये नौकरानी नहीं बल्कि उनकी सासू माँ है। थोड़ी देर बाद सविता जी अपने हाथ धोकर अंदर आई और सबके साथ बैठ गई। बहू की सहेलियां कुछ सकपका गई तो सविता जी बोली, आप लोगों जानकारी के लिए बता दूं कि मैं कोई नौकरानी नहीं बल्कि आपकी सहेली की सासू माँ हूँ। आपकी सहेली ने आपको नहीं बताया तो सोचा मैं ही बता देती हूँ। सारी सहेलियां चौंक गई और हैरानी से माया की तरफ देखने लगी। सविता जी बोली, बहू माना कि घर के घर में नौकरानी रखना तुम्हारे लिए स्टेटस सिंबल है, लेकिन अपनी ही सास को नौकरानी करार दे देना कहाँ का स्टेटस है। बहू की भौहें तन गई। उस समय तो वो चुप रही, लेकिन अपनी सहेलियों के जाने के बाद उसने हंगामा खड़ा कर दिया। माँ पिताजी के लिए हैरानी की बात तो ये थी कि उनका अपना बेटा भी उनका पक्ष नहीं ले रहा था। माँ इतनी छोटी सी बात पर बतंगड़ बनाने की क्या ज़रूरत थी आपको, रवि बोला। तो आनंद जी तो आज तक अपने बच्चों के मोह पर बस अपना मुंह बंद किए बैठे थे, अपना धीरज खो बैठे। छोटी सी बात तुम्हारी माँ को ये नौकरानी की संज्ञा दे रही थी और तुझे छोटी सी बात लगती है। माफ़ करना बेटा, आज तक हम सब कुछ चुपचाप सहन कर रहे थे, पर अब पानी सर के ऊपर जा रहा है।
अब यदि हम दोनों इस घर में एक भी पल रुके ना तो मेरी पत्नी का अपमान होगा। कहते हुए आनंद जी अपनी पत्नी के साथ सामान पैक करवाने लगे। ये सोचकर कि कहीं बच्ची का मोह उन्हें रोक न ले, उसे दूर से ही देखकर निकल गए। जिस बहू की उन्होंने इतने महीने सेवा की थी, उसी बहू ने बेइज्जती का इनाम देकर अपने घर से उन्हें रवाना करवा दिया और उनके अपने बेटे ने उन्हें रोका तक नहीं। आनंद जी और सविता जी पहली ट्रेन पकड़कर घर वापस लौट आए। रहकर एक ही प्रश्न दोनों को परेशान कर रहा था कि उम्र के इस पड़ाव में जब बच्चों की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, वे कैसे गुजारेंगे ऐसे दिन। महीने के किराए के अतिरिक्त और कोई कमाई का साधन भी नहीं था दोनों के पास, और सारी जमा पूंजी उन्होंने अपने बेटे की पढ़ाई पर खर्च कर दी थी। आनंद जी को दिल ही दिल में ये बातें कचोट रही थी। घर पहुंचते ही जैसे ही घंटी बजाई, नीता और विशाल के बाहर आने से पहले ही गोलू बाहर आ गया। अरे दादा दादी आ गए आप? आप कहाँ गए थे हमें छोड़कर? नीता ने दरवाज़ा खोला तो उन दोनों ने गोलू को अपने गोद में ले लिया। उधर नीता के चेहरे पर उन्हें देखकर खुशी और हैरानी के मिश्रित भाव थे। वो समझ नहीं पा रही थी कि अंकल आंटी तो छः महीने का कहकर गए थे, फिर इतनी जल्दी वापस कैसे आ गए, वे भी सारा सामान लेकर। लेकिन जल्दी ही उनके चेहरे के भाव देखकर वे दोनों सारा मामला समझ गई। अंकल आंटी हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाइए, मैं आपके लिए चाय नाश्ता बनाकर लाती हूँ। तो सभी की आंखें नम हो गई। जैसे ही अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो सबिता जी को अपना आशियाना पाकर संतोष हुआ, लेकिन आनंद जी के दिमाग में रह रह कर वही बातें गूंज रही थी। जैसे ही अपने कमरे में कदम रखने लगे, उन्हें अचानक दिल में दर्द शुरू हुआ। इससे पहले सबिता जी उन्हें संभालती, वे निढाल गिर चुके थे। सविता जी की आवाज़ सुनकर नीता और विशाल आ गए, लेकिन तब तक आनंद जी निष्प्राण हो चुके थे। सविता जी पर तो जैसे दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। नीता और विशाल ने उन्हें जैसे तैसे संभाला। बहू बेटे को खबर दी तो दोनों अंतिम संस्कार की लोकाचारी निभा कर चले गए। धीरे धीरे समय बीतने लगा और सविता जी की हालत भी अब कुछ सामान्य होने लगी। एक दिन नीता और विशाल का बेटा गोलू कुछ बीमार पड़ गया तो उसे दिन भर हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। सविता जी को तो जैसे भी खाना बनाने का शौक था तो नीता की अनुपस्थिति में सविता जी ने टिफ़िन का सारा काम संभाल लिया। सब ग्राहकों को उनका खाना बहुत पसंद आया और हॉस्टल की लड़कियां तो उनके खाने की दीवानी हो चुकी थी। उस समय सविता जी को अचानक पता चला कि उनके किराएदार विशाल और नीता ने अब अपना मकान खरीद लिया है।
और वहीं पर वो दोनों अपना रेस्टोरेंट खोलने वाले हैं। दरअसल उन्होंने ये मकान दो महीने पहले ही खरीदा था और अंकल के जाने के बाद वो आंटी को अकेला नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए आंटी को संभालने के लिए उन्होंने अपना गृह प्रवेश कुछ समय के लिए टाल दिया। ये बात जानकर सविता जी भाव विभोर हो गई। फिर अपने काम को संभालते हुए नीता के पास गई और उसे बधाई देते हुए गले से लगा लिया। बेटा, मेरा इतना भी ख्याल मत रखो कि मैं तुम लोगों को जान ही जाने ही ना दूँ। सविता जी ने नीता को आश्चर्य आश्वासन दिया कि वह बिल्कुल ठीक है और सारी तैयारियां करवा कर उन्होंने भारी मन से विदा कर दिया। लेकिन अब सविता जी बिल्कुल अकेली हो चुकी थी और साथ ही किराए से होने वाली आय भी अब बंद हो गई थी। इस उम्र में अपना गुजारा कैसे करेगी? जिस बेटे पर सारी जमा पूंजी खर्च कर दी, उसी ने मुझे बुढ़ापे में कहते हुए उसने गालों पर आंसू लुढ़क गए। आगे की ज़िंदगी कैसे कटेगी सोचकर ही उनका दिल बैठा जा रहा था। इतने में बेल बजी। देखा तो हॉस्टल की कुछ लड़कियां बाहर खड़ी थी। सविता जी के पास आकर टिफिन सर्विस के लिए आग्रह करने लगी, आंटी जी, आपके हाथ का खाना बहुत लाजवाब होता है, प्लीज़ आप टिफिन सर्विस शुरू कीजिए ना। यह सुनकर सविता कुछ सोच में पड़ गई। अंदर आकर अपने पति की तस्वीर के सामने खड़ी होकर बोली, जो ये कैसे संभव है, इस उम्र में नया काम कैसे शुरू करूं, लेकिन इसमें हर्ज ही क्या है। अचानक सोचते सोचते उनकी आंखों में चमक आ गई। मन ही मन उन्होंने अपने जीवन को नई दिशा देने का निर्णय ले लिया। नीता और विशाल का घर कुछ ही दूरी पर था। नीता और फोन करके उन्होंने अपने घर मिलने के लिए बुलाया और टिफिन सर्विस शुरू करने की मदद मांगी। दो ही दिन में नीता की मदद से सविता जी ने अपना काम शुरू कर लिया और अपनी मदद करने के लिए लड़कियां भी रख ली, जो सारा दिन भागदौड़ का काम संभालती थी। अब सविता जी का अकेलापन बिल्कुल दूर हो गया था। एक दिन कुछ लड़कियों ने सविता जी के खाने की तारीफ करते हुए उनकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाल दी। देखते ही देखते वीडियो तो जैसे आग आग की तरह फैल गई और सविता जी के बनाए खाने के चर्चा दूर दूर तक होने लगी। अब तो उनका काम और भी बढ़ गया। उधर उनकी बहू ने जब वीडियो देखी तो उनकी हालत ऐसी हो गई जैसे काटो तो खून नहीं। तुरंत रवि को दिखाते हुए बोली, देखो तुम्हारी माँ के खाने की चर्चा पूरे देश में हो रही है, कितना कमाती होगी। बाप रे बाप, तुम्हारी नौकरी से तो हमारे घर का गुजारा ही बड़ी मुश्किल से चलता है। अपनी माँ से ही कुछ मदद मांग लो, उनका काम इतना अच्छा चल रहा है तो क्यों ना हम उनकी उन, उन्हीं के पास जाकर रहें। और वैसे भी तुम्हारे पिताजी अब नहीं रहे तो माँ को भी अकेलापन लगता होगा।
ये सब देखकर रवि भी हैरानी का तो ठिकाना न रहा। पत्नी का कहना मानकर रवि ने अपनी माँ के पास जाने की योजना बनाई। अगले ही दिन दोनों अपनी बेटी के साथ सविता जी के घर पहुंच गए। वहां का दृश्य देखकर बहू की आंखें फटी की फटी रह गई। वहां तो जैसे मेला सा लगा हुआ था। सारी तरफ चहल पहल थी। मीडिया वाले माँ जी का इंटरव्यू ले रहे थे। यह देखकर दोनों पति पत्नी थोड़ी देर के लिए अलग से खड़े हो गए। अपने आप को आज वह अपने ही घर में अपेक्षित सा महसूस कर रहे थे। सविता जी ने उन्हें बहुत पहले ही देख लिया था, लेकिन फिर भी अपने उन्हें नज़रअंदाज करके अपने काम में लगी रही। भीड़ थोड़ी कम होने पर बहू बेटा दोनों सविता जी के पास जाकर उनके चरणों में गिर गए। सविता जी ने चेहरे पर कोई भाव न दिखाते हुए उन्हें आशीर्वाद दिया। अपनी पोती को इतने दिनों बाद देखकर प्यार किया और फिर अपने काम में लग गई। इतने में रवि ने पीछे से आवाज़ लगाई, माँ हमें माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई।
आज से हम आपके साथ ही रहना चाहते हैं माँ। सविता जी ने उन्हें तिरछी निगाहों से देखते हुए कहा, अच्छा, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। इस बुढ़ापे में मैं इज्जत के साथ रहना चाहती हूँ, किसी के घर की काम वाली बाई बनकर नहीं। अब ये लोग भी मेरा परिवार है। लेकिन माँ, इस घर पर हमारा भी कुछ हक है, बहू माया ने कहा। हक तो तुम लोगों का उसी दिन खत्म हो गया था जिस दिन मैं और तुम्हारे बाबूजी तुम्हारे घर से बेइज्जत होकर निकले थे। दूर से आए हो, भूख लगी होगी, कुछ खा कर जाना, रास्ते के लिए भी तुम्हारे लिए टिफिन पैक करवा देती हूँ। कहते हुए सविता जी अपने काम में मस्त हो गई। आज उनके चेहरे पर संतुष्टि के भाव और गर्व भरी मुस्कान थी। तो दोस्तों, ये थी आज की एक emotional भरी फैमिली स्टोरी। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। हर हर महादेव।